सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ की तरफ से DFCCIL में जो न्यू भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसको। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें एंड किसी पार्ट को स्किप ना करें। और अगर वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले के। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले it is very important to know कि आपको पता हो कि DFCCIL का वर्क क्या रहता है एंड इसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका फुल फॉर्म है dedicated freight corridor corporation of India limited. And इनका जो वर्क रहता है वो रहता है आपके रेलवेज़ में मालगाड़ी एंड उनकी जो पटरी रहती है उसका मेंटेनेंस एंड ट्रांसपोर्टेशन सही तरीके से हो रहा है कि नहीं, उससे रिलेटेड वर्क रहता है DFCCIL का। ठीक है, टोटल पोस्ट की बात करें तो 535 पोस्ट पर आपकी वैकेंसी आउट हुई है। एप्लीकेशन डेट यहाँ पे पेज नंबर वन पे आपको इंपॉर्टेंट डेट्स के नाम से यहाँ पे दिया गया है। आपकी जो फॉर्म फिलिंग है वो ट्वेंटी मई टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट है। लास्ट डेट फॉर्म फिलिंग की है आपकी नाइनटीन जून टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री। उन्नीस जून के पहले आपको फॉर्म फिलिंग कर लेनी है। यहाँ पे आपको स्टेज वन के लिए जो डेट दी गई है वो है अगस्त दो हज़ार तेईस। ठीक है, आपको मंथ बताया गया है, टेंटेटिव स्केड्यूल बताया है कि आपका अगस्त दो हज़ार तेईस में स्टे-, स्टेज वन कंडक्ट कराया जा सकता है। और स्टेज टू जो है वो आपका दिसंबर दो हज़ार तेईस में, और जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है वो आपका मार्च दो हज़ार चौबीस में कंडक्ट कराया जाएगा। देन यहाँ पे हम बात करते हैं, यहाँ पे देखिए आपको डिटेल्स दिया गया है वेरियस पोस्ट के लिए एंड आपको Qualification भी बताया गया है। ठीक है, तो आपका यहाँ पे Qualification विद द पोस्ट आपको पूरा डिटेल में बताया गया है, किस कैटेगरी के लिए कितनी सीट्स अवेलेबल हैं ये भी आपको बताया गया है। तो चलिए वन बाय वन हम बात कर लेते हैं। सबसे फर्स्ट है आपका एग्जीक्यूटिव सिविल, उसकी टोटल वैकेंसी जो है वो है यू आर के लिए ट्वेंटी फोर, एस सी के लिए फाइव, एस टी के लिए three, O B C and non creamy layer के लिए थर्टीन, ई डब्ल्यू एस के लिए फाइव, पी डब्ल्यू बी डी के लिए टू एंड एक्स सर्विसमैन के लिए सेवन है। ठीक है, और ये पोस्ट कोड इलेवन में आता है। आपका जो एसेंशियल एजुकेशनल Qualification है वो है आपका तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, सिविल इंजीनियरिंग ट्रांसपोर्टेशन में या तो, या तो फिर civil engineering construction technology, civil engineering public health, civil engineering water resource from a recognised university institute with, uh, with not less than sixty percent marks. ठीक है, तो यहाँ पे आप Qualification भी साथ साथ में देखते जाइए। तो आपका एग्जीक्यूटिव सिविल के लिए आपके जो भी आपने इंजीनियरिंग कर रखी है या तीन साल का जो डिप्लोमा कर रखा है सिविल इंजीनियरिंग या सिविल इंजीनियरिंग ट्रांसपोर्टेशन से, जो भी मैंने यहाँ पे बताया है, उसमें रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी में आपके सिक्सटी परसेंट जो है वो होना चाहिए। ठीक है, फिर यहाँ बात करते हैं हम लोग सेकंड पोस्ट, वो है आपका एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल। यहाँ पे यू आर के लिए फोर्टीन सीट्स हैं, एस सी के लिए फोर सीट्स हैं, एस टी के लिए टू सीट है, O B C and non creamy layer eight, E W S के लिए two and P W B D के लिए वन, एक्स सर्विसमैन के लिए फोर है।
तो यहाँ पे आपका पोस्ट कोड है ट्वेल्व एंड जो आपका Qualification है वो होना चाहिए तीन साल का डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल या फिर electronics, electrical and electronics, power supply, instrumental and control, industrial electronics, electronics and instrumentation, applied electronics, digital electronics. मतलब ये जो भी आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है उनमें से किसी भी एक में आपके पास तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, कोई भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, एंड सिक्सटी परसेंट आपका होना चाहिए उसमें, ठीक है। तो यहाँ पे आप साथ साथ में देखते जाइए Qualification को भी। थर्ड पोस्ट है आपका executive operations and business development में, ठीक है। इसमें काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, सबसे ज़्यादा वैकेंसीज जो हैं आपकी इसी पोस्ट के लिए हैं, ऑपरेशन एंड बिजनेस डेवलपमेंट के लिए। इसमें दो सौ पैंतीस आपके टोटल पोस्ट हैं, ठीक है। और अच्छी बात यह है कि जितने भी ग्रेजुएशन, जितने भी ग्रेजुएटेड यूथ हैं वो इस पोस्ट के लिए ज़रूर ऑप्ट करें। तो इसमें जो आपके यूआर के लिए नाइन्टी सेवन पोस्ट हैं, सीट है मतलब नाइन्टी सेवन सीट्स हैं, एससी के लिए थर्टी फाइव, एसटी के लिए seventeen, OBC and non creamy layer के लिए सिक्सटी थ्री, ईडब्ल्यूएस के लिए ट्वेंटी थ्री, पीडब्ल्यूबीडी के लिए नाइन, एक्स सर्विसमैन के लिए थर्टी फोर। एंड इसमें जो आपका Qualification मांगा गया है वो है graduation with not less than sixty percent marks from a recognized. इसमें आपका सिंपल ग्रेजुएशन माना, मांगा गया है, ठीक है, विद सिक्सटी परसेंट, ठीक है। कोई भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए सिक्सटी परसेंट के साथ। एंड इसका पोस्ट कोड जो था वो है थर्टीन। नेक्स्ट पोस्ट है आपका एग्जीक्यूटिव फाइनेंस। इसमें जो है आपकी वैकेंसी देखा जाए सीट यूआर के लिए एट है, एससी के लिए वन, एसटी के लिए one, OBC non creamy layer के लिए थ्री, ईडब्ल्यूएस के लिए वन, पीडब्ल्यूबीडी के लिए वन, एक्स सर्विसमैन के लिए टू। इसमें Qualification जो मांगा गया है वो है three years of bachelor's degree in commerce from a recognized university, मतलब इसमें भी आपका ग्रेजुएशन मांगा गया है, ठीक है, कॉमर्स में, और आपके साठ परसेंट होने चाहिए। फिर यहाँ पे आपका है एग्जीक्यूटिव ह्यूमन रिसोर्स, इसमें टोटल वैकेंसीज उन्नीस हैं। इसमें यूआर के लिए दस सीट है, एससी के लिए दो सीट है, एसटी के लिए एक, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए फाइव, ईडब्ल्यूएस के लिए वन, पीडब्ल्यूबीडी के लिए वन, एक्स सर्विसमैन के लिए थ्री। यहाँ पे आपके तीन साल का bachelors of business administrative BBA मांगा गया है, ठीक है, या तो बीएमएस मांगा गया है, कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी साठ परसेंट के साथ। उसके बाद है आपका executive information technology, total vacancies है आपकी इसमें छः, यूआर के लिए चार है सीट्स, एससी के लिए वन, एसटी के लिए नहीं है, ओबीसी एनसीएल के लिए वन है, ईडब्ल्यूएस के लिए भी नहीं है, पीडब्ल्यूबीडी के लिए भी इसमें सीट नहीं है, एक्स सर्विसमैन के लिए वन है। इसमें जो Qualification है आपका वो है तीन साल का bachelors of computer applications BCA आपका मांगा गया है, ठीक है, या फिर आपका तीन साल का engineering diploma in computer sciences information technology, यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके Qualification को बताया गया है यहाँ पे। और कोई भी रिकॉग्नाइज्ड आपके यूनिवर्सिटी से होना चाहिए विद द साठ परसेंट।
एंड फिर नेक्स्ट को देखें हम लोग तो आपका पोस्ट है जूनियर एग्जीक्यूटिव का। यहाँ पे तो यहाँ पे जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल से देखें तो टोटल वैकेंसी चौबीस है यूआर के लिए बारह सीट्स हैं एससी के लिए थ्री है एसटी के लिए वन ओबीसी और एनसीएल के लिए सिक्स ईडब्ल्यूएस के लिए टू पीडब्ल्यूबीडी के लिए वन एंड एक्स सर्विसमैन के लिए थ्री है। यहाँ पे जो Qualification है वो है matriculation with not less than sixty percent marks, ठीक है, plus two years duration course completed at apprenticeship. मतलब यहाँ पे आपको टेंथ मांगा गया है, ठीक है, टेंथ पास होना चाहिए आप और आईटीआई रहना चाहिए, और टेंथ में आपके साठ परसेंट रहना चाहिए, साथ में आपके पास आईटीआई रहना चाहिए। और भी यहाँ पे आपको Qualification के बारे में बताया गया है, ठीक है, यहाँ पे हमने देख लिया। फिर आपका बात करते हैं सेकंड, वो है आपका junior executive signal and telecommunication telecommunication में। इसमें आपकी टोटल वैकेंसीज है one forty eight, you are के लिए सिक्सटी टू है, एससी के लिए बाईस है, एसटी के लिए ग्यारह है, ओबीसी एनसीएल के लिए thirty nine, E W S के लिए फोर्टीन, पीडब्ल्यूबीडी के लिए सिक्स, एक्स सर्विसमैन के लिए ट्वेंटी वन। यहाँ पे भी आपका वही है, टेंथ पास और साथ में आपके पास जो है वो आईटीआई रहना चाहिए, ठीक है। फिर आपका है जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल में टोटल वैकेंसीज नाइन है, इसमें यूआर के लिए सिक्स, एससी के लिए वन, एसटी के लिए zero, OBC NCL के लिए टू, ईडब्ल्यूएस के लिए जीरो, पीडब्ल्यूबीडी के लिए जीरो, एक्स सर्विसमैन के लिए वन। इसमें भी आपका यही है टेंथ पास और साथ में आईटीआई मांगा गया है, ठीक है। और जो आपका ये टेंथ पास होना चाहिए वो साठ साठ परसेंट के साथ होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देख लिया आपका जितना भी Qualification क्राइटेरिया था और किन किन पोस्टों के लिए क्या क्या Qualification रिक्वायर्ड है, उन सभी को हमने पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस कर लिया है। अगर आप अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप इस पीडीएफ को जाके जो ऑफिशियल साइट है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। D F C C I L dot government dot in site पे आपको जाना है और वहाँ पे आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। अब नेक्स्ट जो है उसमें हम बात करेंगे कि आपका जो एग्ज़ामिनेशन फ़ीस है, ठीक है, ये एग्ज़ाम फॉर्म फ़ी कितना है, तो ये आपको पेज नंबर एटीन पे दिया गया है। सो एग्ज़ामिनेशन फ़ी तो काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे देखिए आपको एग्ज़ामिनेशन फ़ी के बारे में बताया गया है। यहाँ पे यूआर के लिए, ओबीसी के लिए, NCL means non creamy layer के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए जो एप्लीकेशन फ़ी है वो है वन थाउजेंड, ठीक है, एक हज़ार रुपये यूआर के लिए, ओबीसी के लिए, एनसीएल के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए है एग्जामिनेशन फॉर्म की फ़ी। और SC, ST, PWBD, ex serviceman and transgender candidates के लिए आपकी एग्जामिनेशन फ़ी नहीं है, ठीक है, आपको कोई भी फ़ीस नहीं पे करनी है। तो हमने यहाँ पे फ़ी की बात कर ली। देन अब हम यहाँ पे देखेंगे कि आपकी जो कितने स्टेजेस में पेपर होने वाला है। तो देखिए आपका जो मोड है वो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे। आपका जो stage one, stage two and computer M P एप्टीट्यूड टेस्ट भी रहने वाला है। वन बाय फोर्थ आपका नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है, ठीक है? ये सब आपको बताया गया है। और बाकी डिटेल में मैं आपको आगे और बताऊँगी जैसे जैसे आप एग्जामिनेशन पास आते जाएँगे। पहले हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट मेन पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं, देन हम लोग बात करते हैं अब आपके syllabus की, ठीक है? आपके सबसे पहले तो स्टेज वन होने वाला है, तो उसके syllabus के बारे में हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आपके टॉपिक्स दिए गए हैं। तो जो फर्स्ट स्टेज होने वाला है CBT means computer based test होगा आपका। इसमें आपके hundred multiple choice objective type questions रहने वाले हैं, ठीक है? कितने क्वेश्चंस रहेंगे आपके? सौ क्वेश्चंस रहेंगे, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे, ओके। और आपका जो ड्यूरेशन रहेगा एग्जामिनेशन का वो रहेगा नब्बे मिनट और एक सौ बीस मिनट मिलेगा पी डब्ल्यू बी डी वाले कैंडिडेट्स को विद स्क्राइब, ठीक है। तो ये देखिए आपका syllabus ये रहा, मतलब आपको नब्बे मिनट का ड्यूरेशन मिलने वाला है। आपके टॉपिक्स, ये टॉपिक्स पांच आपसे पूछे जाएंगे। मैथमेटिक्स ऑब्लिक न्यूमेरिकल एबिलिटी, इससे आपके तीस क्वेश्चंस रहेंगे। जनरल अवेयरनेस से आपके पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे। जनरल साइंस से आपके पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे। Logical reasoning oblique general intelligence से आपके तीस क्वेश्चन रहेंगे। Knowledge about railways DFCCIL से आपके दस क्वेश्चन रहेंगे। तो यहाँ पे आपके टोटल क्वेश्चन हो गए सौ, ठीक है। तो ये आपका स्टेज वन का syllabus था। Second stage CBT will consist of one twenty multiple choice objective type question. तो जो आपका सेकंड स्टेज होगा, जब राउंड वन आप क्लियर कर लेंगे, जब आपका सेकंड स्टेज होगा तो उसमें आपके एक सौ बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो इसको तो हम कभी बाद में डिस्कस करेंगे, बिकॉज सबसे इंपॉर्टेंट तो आपका फर्स्ट स्टेज था और सेकंड स्टेज को हम बाद में डिस्कस करेंगे, नहीं तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी। तो अभी हमने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस कर लिया है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, I will definitely answer you, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या क्या डिस्कस कर लिया। हम लोगों ने डिस्कस कर लिया कि आपका एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, ठीक है। एज मैंने बताया आपका अठारह से तीस रहने वाला है, ओबीसी के लिए अठारह से तैंतीस है, एससी एसटी के लिए अठारह से पैंतीस है। Qualification को हमने डिस्कस कर लिया है, एप्लीकेशन डेट को डिस्कस किया, टोटल पोस्ट कितनी है, देन हमने syllabus को देख लिया, स्टेज वन के syllabus को देखा है हम लोगों ने, एग्जामिनेशन फ़ी क्या रहने वाली है, एंड आपका नेगेटिव मार्किंग है one by fourth negative marking. Then फिर हमने पोस्ट वाइज आपका एजुकेशन Qualification क्या रहने वाला है उसको भी डिटेल में डिस्कस कर, डिस्कस कर लिया है। बाकी कुछ भी डाउट हो तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछें। एंड अगर आपको डिटेल में इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है तो आप जो है ऑफिशियल साइट पर विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको ये नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाएगा। आपको वहाँ से जाके सिंपली इसको डाउनलोड कर लेना है। तो आप इसको आराम से जो है इसको इसका Qualification को आराम से पढ़ पाएंगे। वैसे मैंने आपको काफ़ी सिंपल वे में समझाने की कोशिश की है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो you can ask me in the comment section, I will definitely answer you. तो कोई भी डाउट ना रह जाए इसलिए मुझसे आप पूछ लीजिएगा। So thank you so much everyone for watching this video. अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो do like, comment, share and subscribe this channel for more such kind of informative videos.